बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear viewers, I hope you all are fine. Today we will discuss how to select the topic for your research, either research paper, research proposal and thesis. Dear viewers, मेरी एक बात याद रखिएगा कि कभी भी कामयाबी इजी वे से नहीं मिलती। हमेशा कामयाबी हासिल करने के लिए हार्ड वर्क करना पड़ता है, चाहे वो टॉपिक की सिलेक्शन हो, चाहे वो आपकी ज़िंदगी के किसी भी फील्ड में हो। हमेशा आपको कामयाबी तभी मिलेगी जब आप उसके लिए स्ट्रगल करते हैं। इसी तरह आपको किसी भी research टॉपिक को सिलेक्ट करने के लिए एक हार्ड वर्क से गुजरना होगा। वक्ती तौर पर जब आप किसी चीज़ को लेकर परेशान होते हैं, टेंशन में आ जाते हैं, तो वो काम आपका सही होने की बजाय बिगड़ना शुरू हो जाता है। काम को बिगड़ने से ही बचाने के लिए हमने उसको करेक्ट वे में लेकर चलना होता है। इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही आसान टिप्स बताऊंगी जिसको आप अगर फॉलो करेंगे तो आपके लिए research टॉपिक की सिलेक्शन बहुत ही इजी हो जाएगी। पूरी research में research टॉपिक का बहुत ही अहम किरदार होता है। Research आपकी डिपेंड ही आपके research टॉपिक पर करती है। जो सबसे अहम पॉइंट है वो है मेंटल स्ट्रेस। आपने research टॉपिक की सिलेक्शन के टाइम पे अपने आप को मेंटल स्ट्रेस से बचाना है। मेंटल स्ट्रेस किस वजह से होती है? मेंटल स्ट्रेस की बेसिक वजह होती है आपका लैक ऑफ हेल्प, कि आपको कहीं से कोई हेल्प नहीं मिल रही हो। नेक्स्ट होता है कि आपके पास टाइम का प्रेशर होता है कि आपके पास टाइम कम है और आपने उस ड्यूरेशन में वो वर्क करना होता है, ठीक है। और मेंटल स्ट्रेस एक इस वजह से होती है कि आपको अनएबल टू अंडरस्टैंड, आपको ये समझ ही नहीं आ रही होती कि आपने करना क्या है, ठीक है, तो आप स्ट्रेस में आ जाते हैं। तो आपने कोशिश करनी है कि टॉपिक सिलेक्शन में आपने मेंटल स्ट्रेस से बचना है। नेक्स्ट जो पॉइंट आपको जो अपने माइंड में रखना है टॉपिक सिलेक्शन के वक्त, वो बहुत ही अहम है, वो ये है कि choose a topic that you are interested in. आपको वो टॉपिक चूज़ करना है, वो areaofinterest अपना रखना है जिसमें आप इंटरेस्टेड हो। अगर आप ऐसा टॉपिक चूज़ करेंगे जिसमें आप इंटरेस्टेड ही नहीं हैं तो आपकी कामयाबी के चांसेस भी ज़ीरो होंगे। इसलिए हमेशा अपनी फील्ड ऑफ इंटरेस्ट को आपने प्रेफर करना है। टॉपिक सिलेक्शन कोई ईजी मेथड नहीं है, लेकिन अगर आप अपने टॉपिक को उसी फील्ड में जिसमें आप इंटरेस्टेड हों सिलेक्ट करेंगे तो ये आपके लिए हंड्रेड परसेंट कामयाबी है। इससे नेक्स्ट जब हम बात करते हैं तो ये होता है कि background reading can help you choose the title. It's mean कि आपने जो भी अपना कोर्स वर्क में आपने पढ़ा होता है उसके मुतल्लिक जो है आपने अपने टाइटल को उसके अकॉर्डिंग जो है वो सिलेक्ट करना होता है, ठीक है। वहाँ पे आपने अपनी बैकग्राउंड रीडिंग लाजमी स्ट्रॉन्ग करनी है जिसमें आपका लिटरेचर रिव्यू शामिल होता है, आपका इंट्रोडक्शन होता है और आपका इतना कंसेप्ट होना चाहिए कि आपसे पहले कौन-कौन सा वर्क आपके टॉपिक पे हो चुका है।
इससे नेक्स्ट है कि refer to lecture notes and required text to refresh your knowledge. आपने अपना जो कोर्स वर्क में तमाम जो पढ़ा हुआ होता है ना सिलेबस, उसको आपने दोबारा से पढ़ना होता है अपने नॉलेज को रिफ़्रेश करने के लिए। इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है talk about research ideas in research groups. आपने research आइडियाज़ के बारे में research ग्रुप्स में बात करें, ठीक है, वहाँ पे आपको titleselection में हेल्प होगी जब आप डिस्कशन करेंगे। जो सीनियर्स होते हैं और जो आपके जो वहाँ पे research ग्रुप्स चल रहे होते हैं, ठीक है, आप लैब्स को विज़िट करें, वहाँ पे डिफरेंट लैब्स में क्या वर्क हो रहा है, ये भी आपके टॉपिक सिलेक्शन में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। अब जो मैं नेक्स्ट पॉइंट आपके लिए डिफाइन करने जा रही हूँ उसमें आपने फाइव आपने डब्ल्यूज़ के ऊपर जो है वो फोकस करना है। वो क्या है? Think of the questions, who, what, when, where, why. आपका जो आपका research एरिया है जिसमें आप जो है वो टाइटल सेलेक्ट करने जा रहे हैं, ठीक है, आपने माइंड बना लिया है कि ये मेरा areaofinterest है, अब इसके बाद जो है मैं इसमें अपना जो है research करूँगा या करूँगी, तो फिर आप उसमें देखें कि उस पर कौन, who, what, when, where, why, कौन उस पर काम कर रहा है, कब कर रहा है, क्यों कर रहा है, कहाँ पे कर रहा है और किस लिए कर रहा है, ठीक है। I hope these tips will help you to select your topic. So अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा।